दोस्तो पिछले कल से लेकर अभी तक भारत को लेकर एक नहीं बलकि कई बड़ी अपडेट्स निकल कर सामने आ रही है और इन सबी अपडेट्स को हम आज इसी एक वीडियो में कवर करेंगे इसलिए वीडियो को एंड तक ज़रूर देखेगा और इस वीडियो को लाइक और जिनों ने भी हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं क्या है प्लीज जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजे सबसे पहली अपडेट की बात करें तो यह आ रही है भारत के तेजस वाइड़ेट को लेकर हाली में 25 की गई एक रिपोर्ट में HL के ऑफिसल्स की तरफ से य यह खबर निकल कर सामने आई है कि HL की बातचीत अपने एडवांस स्टेज में पहुंच चुकी है और ना सिर्फ तेजस बलकि HL अब प्रचेंट हैलिकॉप्टर को भी ऑफर कर रही है और जी बिजनिस ने यह भी दावा क्या है कि इन चारों देशों के साथ जिस तरह के डिफेंस एक्सपोर्ट को लेकर बातचीत चल रही है उस हिसाब से यह पूरा डिफेंस ओडर सत्तर हजार करोड रुपे तक का हो सकता है जिसमें अर्जेंटिना भारत से 10 तेजस मार्क वन पाइटर जैट और 5 प्रचेंट हेलिकॉप्टर नाइजीरिया करीब 16 से लेकर 18 तेजस मार्क वन वही इजिप्ट करीब 20 तेजस फाइटर जैट और फिलिपिन्स लगबग 20 LCH हेलिकॉप्टर लेने में इंट्रेस्टिड है बात करेगर अगली अपडेट की तो यह आ रही है अमेरिकन प्रेसिडेंट जो बाइडन और इंडिया के रीपब्लिक डे परेड के मौके पर भारत की तरफ से हर बार किसी एक देश के प्रेसिडेंट या फिर प्रायम इनिस्टर को एजड़ चीफ गेस्ट इन्वाइट की जाता है और साल 2024 में होने वाली परेड के लिए अमेरिकन प्रेसिडेंट जो बाइडन को चीफ गेस्ट के तोर पर भारत की तरह से इन्वाइट किया गया था लेकिन खालिस्ताने एक्टिविटेस्ट और सिख फोर जस्टिस के लीडर गूर्पन सिंग पन्नु की हद्या की कौन्स्पिरेश्य को लेकर भारत और अमेरिका के बीच जो पॉलिटिकल डिस्प्यूट खड़ा हो गया है उसके चलते अब जो बाइडन ने अपनी भारत की विजिट को कैंसिल कर दिया है इसके पीछे खुल कर पन्नु की मर्डर प्लानिंग का नाम तो नहीं लिया गया है लेकिन इसके पीछे अमेरिकन ओफिसल्स ये बहाना मार रहे है कि जनवरी महिने में जो बाइडन का स्टे State of the Union American President की एक स्पीच होती है जिसमें वह पूरे अमेरिका को संभोधित करते हैं और अपने देश की प्रोग्रेस को लेकर बात चीद करते हैं लेकिन जो पॉलिटिकल एक्सपर्स का कहना है कि जो बाइडन एंड मिनिस्टेशन के कई मिनिस्टर्स की तरफ से पन्नु वाले केस को लेकर जो बाइडन पर दबाब बनाया गया है कि वो भारत की विजिट पर ना जाए ताकि भारत को एक कड़ा मैसिज भेजा जा सके अगिली अपडेट की बात करें तो यह आ रही है क्वाड को लेकर दरसल जैसा कि आप सभी लोग जानते हो कि साउथ चाइना और इं एक मीटिंग कंड़क्ट करते हैं और एक साथ इखटा हो कर अपने आगे की पॉलिसीज को फ्रेम करते हैं और इस बार की मीटिंग की खास बात ये थी किस मीटिंग को भारत होस्ट करने वाला था और भारत की प्लानिंग ये थी कि जब जो बाइडन रिपब्लिक डे के 2024 के एंड में रिसेड्यूल कर दिया गया है जो कि मोस्ट प्रोबैबली कैंसिल ही कर दी जाएगी और ये पहली बार नहीं है पिछली क्वाड मिटिंग को जब ऑस्ट्रेलिया में होस्ट क्या गया था तब भी एन्मो के पर अमेरिका ने मिटिंग एंड करने से मना कर दि जबकि इसके कमपेरिजन में आप ब्रिक्स और समिट्स को देखो तो इनके सभी मेंबर्स फीजिकली ना सही लेकिन वर्चुली सभी मिटिंग को अटेंड करते हैं फिर चाहे सभी देशों के बीच आपस में संब्द कितने ही खराब क्यों ना हो इसी बात से पता चलता है क कि ब्रिक्स आज की डिट में इतना पावरफुल ग्रूप क्यों है और अगर यह ग्रूप फाइनेशली की जगा मिलिट्री डिफेंस ग्रूप होता तो यह अमेरिका के नाटो को भी फेल कर देता अगली अब्रेट की बात करें तो यह आ रही है पाकिस्तान द्वारा दी ग वकार के फैसले को साविधानिक रूप से सही बताया गया है जिसके बाद कानूनी रूप से यह साफ हो गया है कि आगे से सुप्रिम कोट भी आर्टिकल 370 के मामले में अपनी तरफ से कोई दखल अंदाजी नहीं करेगा अब भारत के सुप्रिम कोट की इस वर्डिक्ट पर इंटर्विव के दारान ये स्टेटमेंट दी है कि भारत सरकार ने आर्टिकल 370 हटा कर कश्मीरी लोगों की भावनाव के साथ खिलवाड किया है और कश्मीरी लोग गाजा में जिस तरह से हमास के लोगों ने पैरा ग्लाइडर के थुरू हमला किया था उसी तरह की कश्मीरी लोग इनेक्टिव रूप से सुईकार नहीं करेंगे क्योंकि वो सुप्रीम कोट के फैसले को उनके राइड्स याने की अधिकारों का उलंगन मानते हैं साथ ही ब्रिगडियर हसन ने कश्मीरी यों से पाकिस्तान और कश्मीरी लोगों को एक साथ एक जुट होने की रिक्वस्ट भी की है और इस लिख़्स मामले को कश्मीरी इंज्यों के साथ मिलकर इंटर्नेशनल कोर्ट में रेस करने की मांगी है अब इस पाकिस्तान को को यह समझाए कि कश्मीर के चक्कर में भिकारी बन गया है लेकिन आज भी उसका कश्मीर प्रेम कम नहीं हो रहा खेर आप सभी लोगों को क्या लगता है पाकिस्तानी ब्रिगेडे ने जो भारत पर हमास जैसे हमले की धमकी दी है क्या पाकिस्तान कभी कश्मीरी लोगों को मैनिपलेट करके भारत की अगिंस्ट कर पाएगा या फिर नहीं और क्या कश्मीर में वापस से आर्टिकल 370 या फिर नहीं कमेंट करके जरूर बताना और जाने से पहले एस्वी नॉलेच चैनल को सब्सक्राइब करके बैल आइकन को जरूर पैस करना ताकि आने वाली सभी नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे चैहिंद चैह भारत